चलती ट्रेन में मजदूर को चढ़ना पड़ा महंगा, गवाए अपने दो पैर। सोलापुर रेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्म नंबर एक पर बीते सोमवार रात आठ बजे ट्रेन की हॉर्न की आवाज़ सुन चालीस साल महमूद्दीन इमाम साहब चलती ट्रेन में चढ़ने की कोशिश की, लेकिन अचानक पैर फिसलने से ट्रेन के नीचे आ गए और वक्त रहते लोहामार्ग पुलिस ने ये देख तुरंत उन्हें बाहर खींचा, लेकिन तब तक उनके दोनों पैर कट चुके थे। उन्हें तुरंत सोलापुर सिविल अस्पताल लाया गया, जहां उनका इलाज चल रहा है। बताया जा रहा है कि कलबुर्गी के रहने वाले मोहिमुद्दीन इमाम साहब अपना इलाज कराने के लिए सोलापुर शहर आए थे, जो ठीक होकर अपने घर जा रहे थे, लेकिन किसे पता कि उनके साथ यह हादसा होगा। महमूद्दीन इमाम साहब मजदूरी का काम कर अपना परिवार चलाते हैं। हम लोगों से अपील करते हैं कि चलती ट्रेन में चढ़ने की कोशिश ना करें, क्योंकि दुर्घटना से देरी भली।